देख रहे हैं उत्तर प्रदेश के अंदर भारते जंता पार्टी की बहुत तेज हवा बह रही है दिरंतर अन्य पार्टियों से भी बड़ी संख्या में जो विकास की राजनीती करना चाते हैं दो सो असी विधान सभा जलालपूर के विधायक समाजवादी पार्टी से वर्तपा में विधायक हैं सुभास राय जी वे भारते जिन्ता पार्टी के परिवार में शामील हो रहे हैं हम उनका अभिनेंदर करते हैं को अस्वाकत करते हैं और इस अवसर पर भारते जिन्ता पा उप मुखे मंत्री दिनेश शर्मा जी हम लोगों के मद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द में में बेंदन करें इस सवसर पर अधरने अध्यक्षी से में राग रहा है कि मीडिया के वंदों को संबोधित करें सुभाज जी का भारती जन्ता पार्टी में स्वागत करते हैं हम सब सुभाज जी को पहले भारती जन्ता इवा मुर्चा में थे इवा मुर्चा के अपने डॉक्टर दिनेश सर्मा जी के साथ पदाधिकारी थे पुना बिजेपी में इनकी वापसी हुई है घर वापसी हुई है और जो कानून का राज है राज्य के अंदर जिसके खान राजी के अंदर सांती है और एक राष्टवाद और विकास की जो बयार चल लए ये राजी के अंदर जो वातावरन निर्मित हो रहा है ये सब देखते हुए सुभाष जी भारती जनता पार्टी की सदस्ता ग्रहन किया है हम सब भिर्दन से उनका स्वागत करते हैं और आपकी आने से पार्टी का कद भी बढ़ेगा और पार्टी मजबूत भी होगी अमबेटकर नगर जनपद में भी अपने छेत्र में भी अवर छेत्र में और आपका प्रभाव है नीचे तक प्रभाव है दलित सोशित बंचितों के बीच में भी पिछड़े छेत्रों में भी सामाजी के संगठन के माध्यम से आप काम करते हैं तो समाज के सभी वर्कों की लोग में भारती जनता पार्टी से जुड़ेंगे और आदरेनी मोदी जी आदरेनी योगी जी के विचारों से प्रभावित होकर आप भारती जनता पार्टी की सदस्ता ग्रहन किये हैं मैं हिर्दन से आपका स्वागत करता हूँ और आपका अभिनंदन करता हूँ बहुत दो धनवाद